नमस्कार दोस्तों, हिंदू शास्त्रों के अनुसार सुबह जल्दी स्नान करने से न सिर्फ तन की शुद्धि होती है बल्कि नकारात्मकता से भी छुटकारा मिलता है। इसके अलावा आपको बता दें कि jyotish shastra के मुताबिक नहाते समय पानी में कुछ खास चीजें मिलाकर स्नान करने से बुरे वक्त के प्रभाव से भी बचा जा सकता है। जी हाँ, जैसे कि गुरुवार का दिन भगवान विष्णु को समर्पित माना गया है और इस हल्दी स्नान का बहुत महत्व है। माना जाता है कि इससे आपके जीवन में आ रही परेशानियों का खात्मा होता है। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में दिन के अनुसार आपको खास चीजों से स्नान के बारे में बताने जा रहे हैं, जिससे भगवान की कृपा तो आप पर बनेगी, साथ ही लक्ष्मी की कृपा भी आपको प्राप्त होती है। इसके साथ ही ऐसा करने से आपके जीवन में चल रहे अशुभ ग्रहों का असर भी कम होता है। तो आइए जानते हैं कि इस दिन कौन सा स्नान करना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं हल्दी स्नान की। गुरु ग्रह का संबंध पीले रंग से माना जाता है। इस दिन पीले रंग के वस्त्र पहनना शुभ होता है। हल्दी का उपाय इस दिन जरूर करना चाहिए, ये बड़ा ही आसान है। अपने स्नान के पानी में एक चुटकी हल्दी डालें और बृहस्पति को याद करते हुए नहा लें। स्नान के बाद हल्दी या केसर का तिलक लगाएं। आपका दिन मंगलमयी होगा, साथ ही समस्याएं भी नहीं आएंगी। जिन लोगों की कुंडली में बृहस्पति ग्रह कमजोर होता है, उन्हें सोने की वस्तु पानी में डालकर नहाना चाहिए। ऐसा करने से गुरु ग्रह की स्थिति मजबूत होगी। जो लोग माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना चाहते हैं, उन्हें नहाने के पानी में थोड़ी सी चीनी डालनी चाहिए। ऐसा करने से आपको भाग्य का साथ मिलेगा, साथ ही धन की प्राप्ति होगी। अगर आपको मेहनत के बावजूद सफलता नहीं मिलती है तो रविवार के दिन पानी में थोड़ा गुड़ डालकर नहाएं। इससे सूर्य देव प्रसन्न होंगे। ऐसा नियमित रूप से करने पर आपको मान सम्मान मिलने लगेगा। बुध ग्रह को तेज करने के लिए पानी में थोड़ा केवड़ा डाल लें। आप चाहे तो इसमें हरी धनिया भी डाल सकते हैं। इससे आपकी बुद्धि तेज होगी। जिन लोगों के बोलने के अंदाज के चलते लोगों से बन नहीं पाती, उन्हें अक्सर अपमानित होना पड़ता है, तो उन्हें नहाने के पानी में थोड़ा शहद मिलाकर स्नान करना चाहिए। इससे वाणी में मधुरता आएगी। किस्मत को तेज बनाने के लिए नहाने के पानी में राई या इसके पत्ते डाल लें। इससे आपको हर काम में सफलता मिलेगी। चांदी का कोई छल्ला या सिक्का पानी में डालकर नहाने से व्यक्ति का चंद्र ग्रह मजबूत होता है। इससे दिमाग शांत रहेगा, साथ ही बेचैनी और घबराहट की समस्या भी दूर होगी। धनवान बनने के लिए नहाने के पानी में थोड़ा सा इत्र डाल लें। इससे माँ लक्ष्मी की आप पर कृपा होगी। इससे आय के स्रोत बढ़ेंगे। नहाते समय पानी में तांबे का छल्ला डालकर स्नान करने से सूर्य ग्रह का प्रभाव बढ़ता है। इससे भविष्य में आने वाली मुसीबतों से छुटकारा मिलता है। kundli tv डेस्क से प्रिया शर्मा की रिपोर्ट।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।